इस्राइल की वार कैबिनेट ने राफा पर जमीनी हमले की मन्जूरी दे दी है और इसके बाद इस्राइली फौज ने पूर्वी राफा से आकरमन कर बंबारे भी चुरू कर दी है और इस हमले से पहले नेतनियाहू ने साफ कर दिया था कि हमास ने जिस युद्विराम प्रस्ताव पर हामी भरी है वो इस्राइल की मांगों से काफी दूर है और इसी वज़ा से आईडियाफ ने राफा पर चड़ाई शुरू कर दी बड़ी बात यह है कि राफा में 14 लाख से ज्यादा फिलस्तीनियों ने शरण ले रखी है लेकिन रफा में इस्राइली फौज को रोकने के लिए हमास ने भी ताबर तोड हमले शुरू कर दिये है दरसाब अलकुज ब्रिगेड ने जिरौट किबुज निराम और अन्य इस्राइली सेटिल्मेंट्स पर रोकेटों के साल वोदाग दिये है जिसमें इस्राइली सेना को तगड़ा नुकसान हुआ है इन में से अधिकतर हमले गाजा के उत्तर पूर में हुए है और अलकुज ने जब ये हमले किये तो उस वक्त जिरौट, निराम, मिफालसिम और गेवीम में रात करीब 11 बजे हवाई हमलों के सायरन बज उठे थे और हमास ने इन हमलों का वीडियो भी जारी किया है उसमें साफ दिख रहा है कि उसके पास अभी भी हतियारों का जखीरा है वीडियो में बड़े बड़े रॉकेट्स के साल वो नजर आ रहे हैं जिनें हमास के लड़ा के फायर करते हुए दिख रहे हैं वहीं दूसरी तरफ अलकासिम ब्रिगेड ने भी इसराइली सेटलमेंट नेटजरीम एक्सिस में मोर्चा समाल रखा है यहाँ पर अलकासिम ने इसराइली सेना पर 6 मई 2024 की सुभा रजूम रॉकेट फायर किये है और इसके बाद अलकासिम और जिहाद जिब्रिल ब्रिगेड ने भी इसी इलाके में इसराइली सेना पर 107 mm शौर्ट रेंज रॉकेट से हमला कर दिया और इस हमले के कुछ ही समय बाद अलकासिम ब्रिगेड ने IDF पर 107 mm के रॉकेट दाग दिये आपको बता दे कि नेट जरीम में सिर्फ अलकुज और अलकासिम नहीं नहीं बलकि गाजा के अन्ने संगटनों ने IDF के खिलाफ मोर्चा सम्भाला हुआ है और हमास ने अपने इन हमलों के वीडियो भी जारी किये हैं जिनमें हमास के लड़ाके रॉकेट लॉंचर्स में रॉकेट भरते हुए दिख रहे हैं और उसके कुछी देर बाद ये रॉकेट्स दना दन IDF की तरफ फायर कर दिये जाते हैं और इन हमलों के बीच गाजा में अल असका मार्टर ब्रिगेड ने भी इसराइली सेना पर रॉकेट हमलों की जड़ी लगा दी अबू अली मुस्तफा ब्रिगेड ने इसराइली सेना पर दो रॉकेट हमले किये थे और इस हमले में उनका साथ अलमुजाहिदीन ब्रिगेड ने दिया था जिसने इन इन इलाकों में कई रॉकेट दागे थे और इस हमले के बाद अबू अली मुस्तफा के लड़ाकों ने रॉकेट का दूसरा साल वो आईडिएफ परदाग दिया जबकि मुझाहिदीन ब्रिगेड ने नेटजरीम में आईडिएफ के कमान सेंटर पर खुद हमला कर दिया हाला कि अलकुज ने जो वीडियो जारी किया है उसमें अलकुज के लड़ाके हर्याली के बीट छिप कर पहले तो लॉंचर में रॉकेट भरते हैं और उसके बाद उन्हें इसराइली सेना की तरफ फायर कर देते हैं वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक के बाद एक रॉकेट आसमान को चीरते हुए आईडिएफ के ठिकानों की तरफ जा रहे हैं कि बाद बाद रहे हैं